नमस्कार, मैं अमित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं मां NETULA NET JRF channel पर। साथियों, आज हम बात करेंगे साइकोलॉजी की, मनोविज्ञान विषय की। इसमें मात्र आपको दो बुक मैं बताऊंगा। उन दो बुक को अगर आप अच्छे से फॉलो कर लिए तो इस बार आपका NET JRF पक्का है। तो साथियों, बिना देर किए हुए हम टॉपिक पे आते हैं। सबसे बड़ी चीज़ इसमें आपको कुछ दो चीज़ें मैं बताऊंगा, सिर्फ उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा। मैं दिल्ली विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हूँ। साथ ही साथ मैं दो बार NET JRF exam crack कर चुका हूँ। मेरे प्यारे साथियों, अगर आप भी मेरी तरह फर्स्ट अटेम्प्ट में इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो अगर चैनल पर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसको जरूर ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको PAPER 1 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, साथ ही मेरे खुद के बनाए गए नोट्स आपको मिलेंगे और भी PAPER 1 से संबंधित कंटेंट आपको मिलेगा। तो साथियों, अब हम आते हैं अपने मुख्य बिंदु की ओर। सबसे पहली जो बुक आपको मैं सजेस्ट करूंगा, सुझाव दूंगा, जो कि पूरा व्यवहारिक है। बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिन्होंने कि साइकोलॉजी से सब्जेक्ट को रखकर JRF क्लियर किया है, ठीक है, और बहुत सारे अपने प्रोफेसर से, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर से डिस्कशन के बाद मैं इस निर्णय पर पहुंचा हूं कि साइकोलॉजी के लिए सबसे अच्छा आपके लिए अरिहंत का गाइड है। पहले आप एक बार उसको पूरे गो थ्रू हो लो, पूरे आप उसको पढ़ लो, क्योंकि उसमें आपको पूरा सिलेबस को कवर किया गया है और एग्ज़ाम ओरिएंटेड टॉपिक उसमें सेलेक्ट किए गए हैं और उसको ज-, आपके एग्ज़ाम के हिसाब से उस बुक को लिखा गया है। तो सबसे बेहतरीन बुक है। और आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा साथियों कि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आप 20 बुक पढ़ने की जगह दो बुक ही आप 20 बार पढ़िए, वो आपके लिए बेनिफिट होगा। अब रही बात दो बुक चूज करने की, तो जो इससे पहले क्रैक कर चुके हैं, अ, उस फील्ड के जो माहिर खिलाड़ी हैं, जिनके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, तो उनकी बातों को करिए और ख़ुद भी अपना निर्णय लीजिए कि कौन सा सही है। उसके बाद आप सिर्फ दो बुक को चूज कर लें और उसके ऊपर स्टिक रहें। तो पहला बुक मैंने आपको बताया अरिहंत की जो UGC NET की गाइड आती है, आप उससे पढ़ें, वो बहुत अच्छी लिखी गई है, एग्जाम ओरिएंटेड लिखी गई है। और दूसरी बुक जो है वो है प्रतियोगिता मनोविज्ञान अरुण कुमार सिंह जी की। अरुण कुमार सिंह जी मनोविज्ञान के बहुत जाने माने लेखक हैं, इन्होंने बहुत सारी किताबों को लिखा है। ल-, आप चाहें तो अगर आपके पास समय है तो और सारे इनकी कृतियों को पढ़ सकते हैं। मनोविज्ञान के ऊपर इनका अच्छा खासा काम है, ठीक है। लेकिन अगर इस एग्जाम को क्लियर करने की दृष्टि से देखें कम समय में, तो इनका प्रतियोगिता मनोविज्ञान जो बुक है वो बहुत अच्छा है। साइकोलॉजी विषय से संबंधित कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उसके लिए बुक बहुत ही महत्वपूर्ण है।
प्रतियोगिता मनोविज्ञान अरुण कुमार सिंह जी की। ये हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में ये बुक अवेलेबल है। अगर आप इन दो बुक को पूरे अच्छी तरीके से कम से कम तीन से चार बार रिवाइज कर लेते हैं, क्योंकि अब हमारे पास समय बहुत कम बचा है, ठीक है, तो आप इन दोनों बुक को अच्छे से करें। इसके अलावा सबसे लास्ट बट नोट लिस्ट और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ बता रहा हूं कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, जो पिछले साल के प्रश्न पत्र हैं, उसको ज़रूर हल करें और बार-बार हल करें। जहां पे आपका मिस्टेक हो रहा है उसको बार-बार देखें, ठीक है। और इसके लिए एक अच्छी बुक है आरपी गुप्ता जी की, डॉक्टर आरपी गुप्ता का साइकोलॉजी मनोविज्ञान का प्रीवियस ईयर का, उसमें बहुत कम मिस्टेक है, ना के बराबर है, तो आप इस बुक को भी परचेज कर सकते हैं और आप इससे अच्छी खासी आपकी तैयारी हो जाएगी। और इसमें आपको unit wise previous year question का अगर आप तैयारी करते हैं, एक एक यूनिट को सेलेक्ट कर लीजिए और उससे जो पिछले वर्षों में प्रश्न पूछे गए उसको तैयार कर लीजिए, आपका सिलेक्शन तय है। तो साथियों बस यही सारा बुक है, इनको फॉलो करिए। आप कमेंट में आकर लिखेंगे रिजल्ट आने के बाद कि सर ये दो बुक पढ़ के बहुत कम समय में ही हमारा जेआरएफ क्रैक हो गया। तो साथियों आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही UGC NET से संबंधित वीडियो देखते रहने के लिए चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको UGC NET से संबंधित कंटेंट, पीएचडी एडमिशन से संबंधित जानकारी, assist, assistant professor recruitment, job से संबंधित न्यूज और हायर एजुकेशन उच्च शिक्षा से संबंधित कोई भी बदलाव या कोई भी नोटिफिकेशन यूजीसी की तरफ से आती है तो इस चैनल पर आपको उसका अपडेट सबसे पहले देखने को मिलेगा। वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।